Hello friends, welcome to EmpiarTech. मान लीजिए कि एज एन एडमिनिस्ट्रेटर आपको एक टास्क दिया जाता है जिसमें आपको बोला जाता है कि आपको एक साथ 100 या 200 क्लाइंट कंप्यूटर्स में एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे? क्योंकि आप इंडिविजुअल हर एक क्लाइंट कंप्यूटर के अंदर तो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए नहीं जाने वाले, क्योंकि ये जो प्रोसेस है वो काफी टाइम कंज्यूमिंग है। ऐसे सिनेरियो में आप यूज कर सकते हैं Group Policy का। Group Policy का यूज करके आप रिमोटली क्लाइंट कंप्यूटर्स में वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। बस इसके लिए आपके पास उस सॉफ्टवेयर का एमएसआई पैकेज होना चाहिए। अगर आपके पास उस सॉफ्टवेयर का एमएसआई पैकेज नहीं है तो उसे आप EXE to MSI converter software की हेल्प से कन्वर्ट कर सकते हो। इंटरनेट पे बहुत सारे EXE to MSI converter software आपको फ्री में ही मिल जाएंगे। रिमोटली सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की जो प्रोसेस है वो काफी सिंपल है। सबसे पहले आपको एक शेयर फोल्डर क्रिएट करना है जहां पे आपको जो सॉफ्टवेयर आप डिप्लॉय करना चाहते हो उसका एमएसआई पैकेज को स्टोर करना है, जिसे क्लाइंट कंप्यूटर नेटवर्क की हेल्प से एक्सेस कर पाए। दूसरा, आपको एक Group Policy ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और उसमें उस सॉफ्टवेयर डिप्लॉयमेंट की सेटिंग्स को डिफाइन करना है। सो देखते हैं कि किस तरह से हम Group Policy की हेल्प से रिमोटली क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर सॉफ्टवेयर डिप्लॉय कर सकते हैं। इस डेमोन्स्ट्रेशन के लिए मेरे पास एक विंडोज 10 क्लाइंट कंप्यूटर है और एक Windows Server 2016 डोमेन कंट्रोलर है। हम विंडोज 10 क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर Group Policy की हेल्प से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हैं। सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूं appwiz.cpl। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं करंटली यहाँ पर एक ही सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है और वो है Oracle VM VirtualBox Guest Addition। Close कर देते हैं और चलते हैं हमारे Windows Server 2016 डोमेन कंट्रोलर के ऊपर। और सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूं Group Policy मैनेजमेंट कंसोल। उसके लिए मैं क्लिक करता हूं स्टार्ट बटन पे, यहाँ पे क्लिक करता हूं विंडोज एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स पे, यहां से सिलेक्ट करते हैं Group Policy मैनेजमेंट कंसोल को। दूसरा, मैं ओपन कर लेता हूं Active Directory users and computer snap in पे। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारे पास है टेस्ट ओ वन, जिसके अंदर मैंने कुछ यूजर अकाउंट्स क्रिएट किए हुए हैं। ये जो सॉफ्टवेयर है वो हम डिप्लॉय करना चाहते हैं कंप्यूटर के ऊपर, ना कि यूजर के ऊपर, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि उस कंप्यूटर के ऊपर जो भी यूजर लॉगिन करे वो उस सॉफ्टवेयर को यूज कर पाए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक ओयू क्रिएट कर लेता हूं, जिसे मैं नाम दे देता हूं क्लाइंट पीसी। और यहाँ पर हमारे पास विंडोज 10 क्लाइंट कंप्यूटर का कंप्यूटर अकाउंट है, उसे मैं मूव करता हूं जो हमने अभी ओयू क्रिएट किया उसके अंदर, क्लाइंट पीसी के अंदर, क्योंकि आप जीपीओ को बिल्ट इन कंटेनर के साथ लिंक नहीं कर सकते हो। सो अब जो हमारा क्लाइंट कंप्यूटर है वो स्टोर हो चुका है क्लाइंट पीसी के अंदर, और जो Group Policy ऑब्जेक्ट हम क्रिएट करेंगे उसे हम लिंक करना चाहते हैं क्लाइंट हाइफन पीसी के ऊपर। और जब उस क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर हम लॉग इन करेंगे तब हम यूज करेंगे विराट कोहली का यूजर अकाउंट।
इसे मिनिमाइज कर देता हूँ और एडमिनिस्ट्रेटिव रूल्स को क्लोज कर देता हूँ। क्लिक करता हूँ EmpiarTech dot local पे और क्लिक करता हूँ रिफ्रेश बटन पे। सबसे पहले हमें एक शेयर फोल्डर क्रिएट करना है और जो एमएसआई पैकेज है उसको उस शेयर फोल्डर के अंदर स्टोर करना है। मेरे पास एक एमएसआई पैकेज है जो है सेवन जिप का। ओपन कर लेता हूँ फाइल एक्सप्लोरर। डी ड्राइव के अंदर मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ जिसे मैं नाम दे देता हूँ ऐप डिप्लॉय। और जो एमएसआई पैकेज है जो है सेवन जिप, जिसे हम क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर डिप्लॉय करना चाहते हैं, इस पैकेज को मैं कट करके पेस्ट कर देता हूं इस फोल्डर के अंदर। ओके, सो जो पैकेज है वो हमने स्टोर कर दिया है ऐप डिप्लॉय नाम के फोल्डर के अंदर। अब इस फोल्डर को हमें शेयर करना है। राइट क्लिक करता हूं इस फोल्डर पे और सेलेक्ट करता हूं प्रॉपर्टीज को। आप सर्वर मैनेजर डैशबोर्ड की हेल्प से भी इस फोल्डर को शेयर कर सकते हैं। क्लिक करता हूं शेयरिंग पे, यहाँ पे क्लिक करता हूं एडवांस शेयरिंग पे और यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूं शेयर दिस फोल्डर। इस शेयर फोल्डर को हम as a hidden share create करना चाहते हैं, इसलिए जो शेयर नेम है उसके पीछे मैं ऐड कर देता हूं डॉलर साइन। क्लिक करता हूं परमिशन टैब पे और जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं एवरीवन को इस फोल्डर के ऊपर रीड ओनली परमिशन है और वो परमिशन इनफ है। क्लिक करता हूं ओके पे, क्लिक करता हूं अप्लाई ओके पे और मैं एनटीएफएस परमिशन चेंज करने के लिए नहीं चाह रहा हूं क्योंकि हमने शेयरिंग लेवल पे सिर्फ परमिशन दी है रीड ओनली। इस पाथ को मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं और क्लिक करता हूं क्लोज पे। जो सॉफ्टवेयर का नाम है वो कुछ इस तरह से है और उस सॉफ्टवेयर का जो टाइप ऑफ फाइल अगर आप देखें तो आप यहां से देख सकते हैं जो एक्सटेंशन है वो है डॉट एम एस आई और वो ही हमें चाहिए। क्लिक करते हैं ओके पे और इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूं। वापस आ जाता हूं Group Policy मैनेजमेंट कंसोल के ऊपर। यहाँ पर Group Policy ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करता हूं और यहाँ से सिलेक्ट करता हूं न्यू। नाम दे देता हूं software deployment to client computers GPO. Click करते हैं ओके पे, जीपीओ को सिलेक्ट कर लेता हूं, राइट क्लिक करके सिलेक्ट करता हूं एडिट। जो सॉफ्टवेयर डिप्लॉयमेंट है वो हम कंप्यूटर पे डिप्लॉय करना चाहते हैं, सेम आप उसे यूजर अकाउंट बेस भी डिप्लॉय कर सकते हैं। अगर आप यूजर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर देखें तो हमें यहाँ पर सेम सेटिंग्स मिल रही है कि आप यूजर अकाउंट पे भी सॉफ्टवेयर डिप्लॉयमेंट पॉलिसी सेट कर सकते हैं, बट हम उस सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय करना चाहते हैं कंप्यूटर बेस, इसलिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के अंडर में जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन सेटिंग्स है उसे। राइट क्लिक करने के बाद मैं सबसे पहले जाता हूँ प्रॉपर्टीज पे और यहाँ से आपको सबसे पहले स्पेसिफाई कर देना है डिफॉल्ट पैकेज लोकेशन, यानी कि जब भी आप सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय करने के लिए जाए तब आपको हर बार उस सॉफ्टवेयर का जो शेयर फोल्डर का पाथ है वो डिफाइन ना करना पड़े।
ऐसे कैंसिल कर देता हूँ और राइट क्लिक करके अगर आपको जब भी सॉफ्टवेयर डिप्लॉय करना है पैकेज को तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है पैकेज। अगर आपने वो पाथ डिफाइन नहीं किया है तो आपको यहाँ पर ब्राउज करने के लिए पूछेगा और अगर आप यहाँ से दिस पीसी की हेल्प से उस पाथ को सिलेक्ट कर लेते हो, उस सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट कर लेते हो और डिप्लॉय करने के लिए जाते हो तो वो डिप्लॉय नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप जो पाथ स्पेसिफाई कर रहे हैं वो है लोकल पाथ और उसकी जगह पर जो आपको पाथ स्पेसिफाई करना है वो है उस शेयर फोल्डर का यूएनसी पाथ। सो कैंसिल कर देता हूं और राइट क्लिक करके वापस सेलेक्ट कर देता हूं प्रॉपर्टीज। अब यहाँ पर जो पाथ हमने कॉपी किया था उसे मैं पेस्ट कर देता हूं। यहाँ पर ऑप्शन है कि जब आप नया पैकेज ऐड करें तो कौन सी सेटिंग्स बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड होनी चाहिए। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं जो सिलेक्टेड ऑप्शन है वो display the deploy software dialog box, यानी कि वो हमें पूछे कि क्या आप इस सॉफ्टवेयर को असाइन करना चाहते हो या फिर एडवांस ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहते हो, क्योंकि ये आप पब्लिश नहीं कर सकते हो। पब्लिश का ऑप्शन आपको तभी मिलेगा जब आप यूजर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर से उस सेटिंग्स को डिफाइन कर रहे हैं। आप कंप्यूटर के ऊपर सॉफ्टवेयर को पब्लिश नहीं कर सकते। समझ लेते हैं कि पब्लिश और असाइन के अंदर क्या डिफरेंस है। अगर आप एप्लीकेशन को असाइन करते हो तो असाइन आप यूजर बेस भी कर सकते हो और कंप्यूटर बेस भी कर सकते हो। तो जब आप एप्लीकेशन को असाइन करते हो तब ये जो सेटिंग्स है वो उस एप्लीकेशन को ऑटोमेटिकली ही इंस्टॉल करने की ट्राई करेंगी। अगर आप एप्लीकेशन को पब्लिश करते हो जो सिर्फ और सिर्फ यूजर के लिए ही पॉसिबल है, तब यूजर के पास चॉइस रहती है कि क्या यूजर उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना चाहता है या नहीं करना चाहता है। सो इस डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम यहाँ से तो कोई ऑप्शंस नहीं सिलेक्ट कर रहे और यहाँ पर ऑप्शन है इंस्टॉलेशन यूजर इंटरफेस ऑप्शंस, जिसे हम रखते हैं मैक्सिमम ही सिलेक्टेड। क्लिक करता हूं अप्लाई और ओके पर। वापस मैं राइट क्लिक करता हूं सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन पे, सिलेक्ट करता हूं न्यू और सिलेक्ट करता हूं पैकेज। अब की बार जो शेयर फोल्डर का पाथ हमने डिफाइन किया है वही ऑटोमेटिकली आ जाएगा, जहां से आप उस पैकेज को सिलेक्ट कर सकते हो, जो हमारे केस में है सेवन ज़िप। सिलेक्ट कर लेता हूं और फिर क्लिक करता हूं ओपन पे। अब यहां पर आपको पूछा जा रहा है डिप्लॉयमेंट मेथड, जो हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल है वो है असाइन और एडवांस। यहां पर आपको डिस्क्रिप्शन दिखाया जा रहा है, select this options to configure the publish और assign options and to apply modification to a package. लेकिन मैं इस डेमोन्स्ट्रेशन के लिए सिलेक्ट करना चाहता हूं assign. Select this options to assign the application without modification. Click करते हैं ओके पे। ओके, सो यहाँ पर वर्जन बता रहा है, डिप्लॉयमेंट मेथड बता रहा है और उस पैकेज का आपको पाथ बता रहा है। आप अगर कुछ सेटिंग्स को आपको मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ से इस पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाके उसे मॉडिफाई कर सकते हैं।
यहाँ पर ऑप्शन है uninstall this application when it falls out of the scope of management, यानी कि अगर ये कंप्यूटर अकाउंट उस ओयू से मूव हो जाता है, फॉर एग्जांपल जो हमने ओयू क्रिएट किया है क्लाइंट पीसी वन और जो जीपीओ हमने क्रिएट किया है उसे हम लिंक करना चाहते हैं क्लाइंट पीसी के ऊपर। अगर ये जो कंप्यूटर अकाउंट है उसे आप मूव करके वापस किसी दूसरे कंटेनर में ले जाते हो तो जो एप्लीकेशन आपने डिप्लॉय की है वो मैं चाहता हूं कि वो ऑटोमेटिकली अनइंस्टॉल हो जाए, तब आपको ये ऑप्शंस सिलेक्ट करना है। क्लिक करते हैं अप्लाई और ओके पे। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं जो पहला बॉक्स है ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड ही है और वो ग्रे आउट है ऑटो इंस्टॉल, क्योंकि आपने पैकेज को कंप्यूटर के ऊपर असाइन किया है तो वो ऑटोमेटिकली ही इंस्टॉल होगा। इतना सेटिंग सेट करने के बाद मैं group policy management editor console को बंद कर देता हूं और जो जीपीओ हमने क्रिएट किया है उसे क्लाइंट पीसी के ऊपर लिंक कर देता हूं। सिलेक्ट कर लेते हैं software deployment to client computers GPO. Okay, so जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं जो जीपीओ हमने क्रिएट किया था उसे मैंने सक्सेसफुली क्लाइंट पीसी से लिंक कर दिया है और क्लाइंट पीसी ओयू के अंदर हमारे पास एक ही कंप्यूटर अकाउंट है, वो है क्लाइंट जीरो वन यानी कि विंडोज 10 क्लाइंट कंप्यूटर का। वापस चलता हूँ विंडोज 10 क्लाइंट कंप्यूटर के ऊपर। अब इस कंप्यूटर के ऊपर हम मैन्युअली Group Policy को अपडेट करने के लिए जा रहे हैं और उसके लिए मैं यूज कर रहा हूँ कमांड प्रॉम्प्ट। कमांड प्रॉम्प्ट पे मैं टाइप कर देता हूँ gp update slash force command और फिर प्रेस करता हूँ एंटर की। जैसे कंप्यूटर बेस्ड पॉलिसी अप्लाई होती है उसके बाद हमें यहाँ पर एक मैसेज मिल रहा है कि ये पॉलिसी तभी अप्लाई होगी जब आप इस कंप्यूटर को रिस्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि क्या आप इस कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ वाई, यस हम इस कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना चाहते हैं। प्रेस करता हूँ एंटर की। आपको यहाँ पर मैसेज मिलेगा you are about to sign out, Windows will shut down in a less than a minute. So ये कंप्यूटर ऑटोमेटिकली ही रिस्टार्ट हो जाएगा। अगर आप मैन्युअली रिस्टार्ट करना चाहते हैं तो भी आप मैन्युअली स्टार्ट मेनू के हेल्प से भी इस कंप्यूटर अकाउंट को रिस्टार्ट कर सकते हो। उसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ क्लोज पे, इसे भी क्लोज कर देता हूँ और स्टार्ट बटन पे यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ रिस्टार्ट। जैसे विंडोज 10 कंप्यूटर रिस्टार्ट हो जाता है वापस हम लॉगिन कर लेते हैं। अब की बार हम R S O P dot M S C command का यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि R S O P dot M S C command client computer के ऊपर कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर कौन सी पॉलिसी अप्लाई हो रही है उसे डिस्प्ले नहीं करता है, वो सिर्फ डिस्प्ले करता है यूजर कॉन्फ़िगरेशन की जो पॉलिसी अप्लाई हो रही है वही। सो सेवन जिप सॉफ्टवेयर इस कंप्यूटर के ऊपर इंस्टॉल हुआ है कि नहीं हुआ है उसे चेक करने के लिए हम जाते हैं कंट्रोल पैनल के अंदर। सो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ F S dot C P L और फिर प्रेस करता हूँ एंटर की।
और जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो सेवन जिप का सॉफ्टवेयर अब हमें यहाँ पर इंस्टॉल दिखा रहा है, क्योंकि हमने इस कंप्यूटर के ऊपर Group Policy की हेल्प से सेवन जिप सॉफ्टवेयर को रिमोटली इंस्टॉल किया है। सो इस तरह से आप Group Policy की हेल्प से एक साथ बहुत सारे क्लाइंट कंप्यूटर्स के ऊपर रिमोटली सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हो। और जैसे हमने कंप्यूटर बेस्ड सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय किया, वैसे ही आप यूजर बेस्ड भी सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय कर सकते हो। तब वहां पर आपके पास ऑप्शन होता है कि क्या आप यूजर अकाउंट के साथ ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय करवाना चाहते हो या फिर यूजर कंट्रोल पैनल में जाके मैन्युअली उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर पाए। इस वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए इतना ही। Thank you for watching this video.